नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए झारखंड के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
Jharkhand में चार हजार नौ सौ उन्नीस पदों पर होगी सिपाही की बहाली, 15 जनवरी से आवेदन शुरू। Jharkhand में सिपाही के चार हजार नौ सौ उन्नीस पदों पर नियुक्ति की प्रक्रिया शुरू की गई है। इस प्रक्रिया के तहत सैंतीस सौ निन्यानवे नियमित व ग्यारह सौ बीस बैकलॉग पदों पर नियुक्ति होगी। इस संबंध में बुधवार को Jharkhand कर्मचारी चयन आयोग जेएसएससी की ओर से गृह विभाग की अध्यक्षता के आलोक में विज्ञापन प्रकाशित किया गया। Jharkhand आरक्षी प्रतियोगिता परीक्षा 2023 के लिए आयोग द्वारा योग्य अभ्यर्थियों से 15 जनवरी से ऑनलाइन आवेदन आमंत्रित किया गया है। वहीं ऑनलाइन आवेदन 14 फरवरी की मध्यरात्रि तक जमा होगा। 16 फरवरी की मध्यरात्रि तक परीक्षा शुल्क का भुगतान किया जा सकेगा। वहीं 18 फरवरी की मध्यरात्रि तक फोटो व हस्ताक्षर अपलोड कर आवेदन पत्र का प्रिंट आउट लिया जा सकेगा। वहीं 20 से 22 फरवरी तक ऑनलाइन आवेदन में अभ्यर्थी का नाम, जन्मतिथि, ईमेल आईडी व मोबाइल नंबर को छोड़कर अन्य अशुद्धियों को संशोधन करने के लिए आयोग की वेबसाइट पर लिंक उपलब्ध कराया जाएगा। विज्ञापन के मुताबिक उन नियुक्ति में होमगार्ड के जवानों को 50 प्रतिशत तक आरक्षण दिया जाएगा। होमगार्ड को अधिकतम उम्र में पाँच वर्ष की छूट दी जाएगी। वहीं होमगार्ड के पदों पर अभ्यर्थी नहीं मिलने पर उन पदों पर अन्य अभ्यर्थियों से भरा जाएगा। गिरिडीह पुलिस ने बिना हेलमेट बाइक चलाने वालों को माला पहनाकर किया सम्मानित। सड़क सुरक्षा को लेकर गिरिडीह पुलिस विशेष अभियान चला रही है। इसी कड़ी में बुधवार को गिरिडीह पुलिस की ओर से विशेष जागरूकता अभियान चलाया गया। अभियान में मुख्य रूप से प्रशिक्षु डीएसपी नीलम कुजूर, इंस्पेक्टर कैलाश प्रसाद महतो, पचम्बा थाना प्रभारी मुकेश दयाल सिंह के अलावा अन्य पुलिस पदाधिकारी शामिल हुए। इस दौरान मुख्य रूप से यातायात नियमों का पालन नहीं करने वाले लोगों को फूल माला पहनाकर उन्हें सम्मानित किया गया और आगे से यातायात नियमों का पालन करने की अपील की गई। प्रशिक्षु डीएसपी नीलम कुजूर ने बताया कि सड़क दुर्घटनाओं में लोगों की जान जा रही है, लोग गंभीर रूप से घायल हो रहे हैं। इसका मुख्य कारण है यातायात नियमों का अनुपालन नहीं करना। उन्होंने कहा है कि आज तो पुलिस प्रशासन के द्वारा ऐसे लोगों का फूल माला पहनाकर सम्मानित किया गया और चेतावनी दी गई, लेकिन आगे से जुर्माना भी वसूला जाएगा। आईपीएल खेलने वाला आदिवासी क्रिकेटर रोबिन मिंज के गांव में नहीं है सरकारी सुविधा। गुमला जिले के रायडीह प्रखंड स्थित सीलम पादन टोली के रोबिन मिंज Jharkhand का पहला आदिवासी क्रिकेटर बनेगा जो आईपीएल खेलेगा। गुजरात टाइटंस ने रोबिन को अपनी टीम के लिए चुना है। इससे उसके पैतृक गांव में खुशी है। उसके गांव को इस बात का दर्द भी है कि वहां सरकारी सुविधा नहीं है। ग्रामीणों को उम्मीद है कि रोबिन के नाम पर जरूर अब गांव का कायाकल्प होगा। बता दें कि रोबिन को मुंबई इंडियंस ने ट्रायल के लिए बुलाया था। उसने ट्रायल में भाग लिया। रोबिन ने खेल को देखते हुए गुजरात टाइटंस ने उस पर तीन करोड़ साठ लाख रुपए की बोली लगाई और उसे अपने पाले में लिया। अब रोबिन क्रिकेटर की दुनिया में अपना जलवा बिखेरने के लिए तैयार है।
कोरोना को लेकर केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्री ने की बैठक, Jharkhand में मिले दो मरीज। कोरोना के नए सब वेरिएंट जे एन एक मिलने के बाद देश भर में चिंता बढ़ गई है। ऐसे में केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्री मनसुख मांडविया ने बुधवार को सभी राज्यों, केंद्र शासित प्रदेश के स्वास्थ्य मंत्री, स्वास्थ्य सचिवों से वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से बात की और कोरोना के नए सब वेरिएंट से बचाव के लिए राज्यों द्वारा उठाए गए कदम की जानकारी ली है। विधानसभा के शीतकालीन सत्र आहूत रहने की वजह से स्वास्थ्य मंत्री बन्ना गुप्ता विधानसभा स्थित अपने कक्ष से इस मीटिंग में जुड़े और भरोसा दिलाया है कि Jharkhand इस नए वेरिएंट के फैलाव को रोकने के प्रति पूरी तरह गंभीर है। बैठक के दौरान स्वास्थ्य मंत्री ने कहा है कि कोरोना को लेकर पूर्व के अनुभव की वजह से राज्य पूरी तरह गंभीर है। राज्य की ओर से कोई अनदेखी नहीं की जाएगी और राज्य सरकार केंद्र के हर आदेश का पालन करेगी। बैठक के दौरान स्वास्थ्य मंत्री बन्ना गुप्ता ने राज्य में कोरोना की अद्यतन स्थिति और किसी आपात स्थिति से निपटने के लिए उपलब्ध संसाधनों की भी जानकारी केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्री को दी है। Jharkhand विधानसभा से 1932 खतियान पास। Jharkhand विधानसभा ने बुधवार को एक बार फिर 1932 भूमि अभिलेख पर आधारित डोमिसाइल बिल को मंजूरी प्रदान कर दी है। इसमें लोगों की निवास स्थिति को निर्धारित करने के लिए 1932 के भूमि अभिलेखों को मान्यता दी गई है। यह विधेयक प्रावधान करता है कि केवल 1932 या उससे पहले के खतियान में सूचीबद्ध व्यक्तियों व उनके पूर्वजों को ही Jharkhand का स्थानीय निवास माना जाएगा। इसी के आधार पर वे राज्य में तृतीय और चतुर्थ श्रेणी की सरकारी नौकरियों के हकदार होंगे। बता दें, ध्वनि मत से पारित इस विधेयक को हाल ही में राज्यपाल सीपी राधाकृष्णन ने कुछ सुझावों के साथ लौटा दिया था। हेमंत सोरेन सरकार ने पिछले साल 11 नवंबर को एक विशेष सत्र के दौरान Jharkhand में स्थानीय लोगों की परिभाषा एवं उन्हें अन्य लाभ देने के लिए डोमिसाइल विधेयक 2022 पारित किया था, जिसे 1932 खतियान बिल के रूप में भी जाना जाता है। सरकार के चार साल पूरा होने पर होने वाले कार्यक्रम की तैयारी को लेकर बैठक। राज्य सरकार के चार वर्ष पूरा होने के अवसर पर आयोजित होने वाले जिला स्तरीय कार्यक्रम हेतु मुख्य सचिव की अध्यक्षता में होने वाली वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग से संबंधित तैयारी को लेकर अपर समाहर्ता सौरभ प्रसाद की अध्यक्षता में समाहरणालय सभागार में बैठक हुई। बैठक में 24 नवंबर से अब तक प्राप्त आवेदन व निष्पादित आवेदनों की समीक्षा विभागवार की गई, जिसमें विशेष रूप से अबुआ आवास योजना, गुरुजी क्रेडिट कार्ड योजना, बिरसा सिंचाई कूप संवर्धन योजना, जाति आय आवासीय दिव्यांगता प्रमाण पत्र, राजस्व से जुड़े मामले म्यूटेशन, लगान रसीद, ऑनलाइन रिकॉर्ड में सुधार के मामले, आयुष्मान कार्ड, पंद्रहवें वित्त कल्याण अंतर्गत साइकिल वितरण, सावित्रीबाई फुले किशोरी समृद्धि योजना, सर्जन पेंशन योजना, आधार सुधार सहित अन्य योजनाएँ शामिल रही है।
सीएम के खिलाफ ईडी के छह समन के बाद बढ़ी हलचल। Jharkhand एक बार फिर संवैधानिक संकट के मुहाने पर खड़ा दिख रहा है। इसकी वजह है तथाकथित लैंड स्कैम मामले में मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन के खिलाफ प्रवर्तन निदेशालय यानी ईडी का एक के बाद एक छह समन। सीएम के ईडी दफ्तर नहीं जाने की वजह से चर्चा तेज हो गई है कि Jharkhand में कुछ बड़ा होने वाला है। सूत्रों से मिली जानकारी के मुताबिक ईडी के रांची स्थित रीजनल ऑफिस में हलचल बढ़ी है। एडिशनल डायरेक्टर कपिल राज रांची आए हुए हैं। Jharkhand की राजनीति के चाणक्य कहे जाने वाले सरजू राय सरीखे नेता अपने अनुभव के हवाले से कह चुके हैं कि हेमंत सरकार का चार साल पूरा होना मुश्किल दिख रहा है। उन्होंने महाभारत के एक प्रसंग का उदाहरण देते हुए कहा था कि कृष्ण ने शिशुपाल के वध के लिए निन्यानवे गालियाँ पूरा होने तक का इंतजार किया था। अब सवाल है कि ईडी कब तक उनसे पूछताछ के लिए इंतजार करेगी। प्रिंस खान, डब्लू सिंह सहित सात अपराधियों पर इनाम की घोषणा। Jharkhand पुलिस ने प्रिंस खान, डब्लू सिंह समेत सात कुख्यात अपराधियों पर इनाम की घोषणा की है। सभी की पुलिस को कई मामले में तलाश है। बता दें, Jharkhand पुलिस के द्वारा फरार चल रहे सात मोस्ट वांटेड अपराधियों पर इनाम घोषित किया गया है। इनामी लिस्ट में कुख्यात प्रिंस खान उर्फ हैदर अली, डब्लू सिंह और गोपी खान जैसे दुर्दांत अपराधी शामिल हैं। बता दें, धनबाद के कुख्यात गैंगस्टर प्रिंस खान पर पचास हजार का इनाम घोषित किया गया है। धनबाद का रहने वाला प्रिंस खान बेहद खतरनाक अपराधी है। Jharkhand विधानसभा से दोबारा पारित उन्नीस सौ बत्तीस खतियान को लोबिन हेम्ब्रम ने बताया धोखा। Jharkhand विधानसभा के शीतकालीन सत्र के चौथे दिन बुधवार को उन्नीस सौ बत्तीस खतियान आधारित स्थानीय नीति को बिना किसी बदलाव के फिर से विधानसभा से पारित कराने को सत्ताधारी दल के नेता जहां जनता से किए वादे को पूरा करने का प्रयास बता रहे हैं, तो वहीं निर्दलीय विधायक सरजू राय, झामुमो के विधायक लोबिन हेम्ब्रम, नेता प्रतिपक्ष अमर बाउरी और बाबूलाल मरांडी ने इसे राज्य के आदिवासी मूलवासियों के साथ विश्वासघात करार दिया है। झामुमो विधायक लोबिन हेम्ब्रम ने तो पास कराए गए उन्नीस सौ बत्तीस स्थानीय नीति को नौवीं अनुसूची में शामिल कराए जाने के प्रावधान को धोखा करार देते हुए आंदोलन की चेतावनी तक दे दी है। वहीं पूर्व मंत्री और निर्दलीय विधायक सरजू राय ने कहा है कि पूर्व में पारित उन्नीस सौ बत्तीस खतियान आधारित स्थानीय नीति को राज्यपाल ने उन बिंदुओं का जिक्र करते हुए लौटाया था जिसमें जिला स्तर पर नौकरियों को किसी खास वर्ग के लिए हमेशा के लिए आरक्षित नहीं किया जा सकता। बाबूलाल मरांडी ने स्पीकर पर लगाया अपमानित करने का आरोप। राज्य के प्रथम मुख्यमंत्री और भारतीय जनता पार्टी के प्रदेश अध्यक्ष बाबूलाल मरांडी ने विधानसभा अध्यक्ष पर अपमानित करने का आरोप लगाते हुए नाराजगी जताई है। दरअसल शीतकालीन सत्र के चौथे दिन भोजनावकाश के बाद जब सदन में सरकार द्वारा लगाई गई स्थानीय नीति विधेयक पर चर्चा हो रही थी, उस चर्चा में बाबूलाल मरांडी सदन में कुछ बोलना चाह रहे थे। तीन बार सदन के अंदर उन्होंने हाथ उठाकर स्पीकर से समय की मांग की, मगर इसे नज़रअंदाज कर दिया गया।
जिसे नाराज होकर बाबूलाल मरांडी सदन के बाहर निकल गए। विधानसभा परिसर में मीडिया कर्मियों से बात करते हुए बाबूलाल मरांडी ने कहा है कि सदन में हमें बोलने नहीं दिया गया, इससे मैं काफ़ी दुखी हूँ। यह तौर तरीका कहीं न कहीं मुझे अपमानित करने की कोशिश है, जो सत्ता पक्ष के इशारे पर हुआ है। यह पहला मौका नहीं है जो इस तरह का बर्ताव स्पीकर के द्वारा किया गया है। बीजेपी विधायकों को निलंबित किए जाने पर इरफान ने चौपाई कह कसा तंज। Jharkhand विधानसभा के शीतकालीन सत्र के दौरान कांग्रेस विधायक डॉक्टर इरफान अंसारी अपने बयानों को लेकर सुर्खियों में बने हुए हैं। शीतकालीन सत्र के चौथे दिन कांग्रेस विधायक ने सदन के बाहर बीजेपी के तीन निलंबित विधायकों के धरना स्थल के पास जाकर उन्होंने जो चौपाई कही, उससे वे फिर चर्चा में आ गए हैं। डॉक्टर इरफान अंसारी ने कहा है कि उनके दादाजी कहा करते थे कि जस करनी तस भोग विधाता, नरक जाता तब पछताता। इरफान अंसारी ने कहा है कि अब ये लोग विधानसभा के अंदर नहीं जा पाएंगे क्योंकि उन्होंने कर्म ही ऐसा किया है। इससे पहले उन्होंने बीजेपी के मुख्य सचेतक बिरंची नारायण, सचेतक जयप्रकाश भाई पटेल और भानु प्रताप शाही के खिलाफ कल की गई निलंबन की कार्रवाई को सही ठहराया है। कोरोना को लेकर रिम्स में 30 बेड को किया रिजर्व। कोरोना के नए वेरिएंट के आने से एक बार फिर केंद्र और राज्य सरकार सतर्क हो गई है। इस मामले को देखते हुए रिम्स में 30 बेड को रिजर्व कर दिया गया है। इसके साथ ही अन्य अस्पतालों को भी तैयारी करने के निर्देश दिए गए। बता दें, कोरोना के नए वेरिएंट को लेकर केंद्र सरकार के गाइडलाइन के बाद Jharkhand में भी तैयारियां तेज कर दी गई है। इसको लेकर सभी स्तर पर समीक्षा की जा रही है। मंगलवार को स्वास्थ्य परियोजना निदेशक ने सभी जिलों के सिविल सर्जन को रांची मुख्यालय बुला कर के बैठक की थी। इसके साथ ही उन लोगों से जिले में चल रही तैयारियों की जानकारी भी ली थी। गिरिडीह में युवक का अपहरण कर मांगी 10 लाख की रंगदारी। गिरिडीह जिले में पुलिस की तत्परता से किडनैपिंग की कोशिश नाकाम हो गई है। पुलिस की घेराबंदी देख अपहरणकर्ता जिस युवक का अपहरण कर ले जा रहे थे उसे छोड़कर फरार हो गए। पुलिस ने उस वाहन को भी जब्त कर लिया है जिसमें युवक का अपहरण किया था। गिरिडीह पुलिस ने सिर्फ तीन घंटे में किडनैपिंग की इस गुत्थी को सुलझा लिया है। युवक की किडनैपिंग की कोशिश करने वालों की गिरफ्तारी के लिए पुलिस ने छापेमारी शुरू कर दी है। मामला अहिल्यापुर थाना क्षेत्र के जोरा सिमर गांव से जुड़ा है। गांव की राधिका देवी पति जितेंद्र मंडल उर्फ गुड्डू मंडल ने अहिल्यापुर थाना में आवेदन देकर अपने पुत्र मिथिलेश मंडल की किडनैपिंग होने की जानकारी पुलिस को दी थी। ममता वाहनों की सेवाएं पंचायतों में होगी सुदृढ़। संस्थागत प्रसव को बढ़ावा देने के लिए केंद्र सरकार ने वर्ष 2011 में ममता वाहन शुरू किया था। पंचायत स्तर पर इस सेवा को और सुदृढ़ करने के निर्देश दिए गए हैं। इस संबंध में Jharkhand स्वास्थ्य मिशन समिति के मातृत्व स्वास्थ्य कोषांग की नोडल पदाधिकारी डॉक्टर पुष्पा ने सभी सिविल सर्जन, जिला कार्यक्रम प्रबंधक व जिला कार्यक्रम समन्वय को पत्र लिखा है। वहीं इसका नया लोगो भी जारी किया गया। बता दें, शुरुआती दौर में जब पेट्रोल डीजल की कीमतें कम थी तब जिले के सभी अस्पतालों में ममता वाहनों की भीड़ लगी रहती थी।
नियम के तहत प्रत्येक पंचायत में कम से कम दो ममता वाहन रखने का प्रावधान है, लेकिन अभी राज्य की बयालीस सौ चौवन पंचायतों में सिर्फ छब्बीस सौ सत्ताईस ममता वाहन ही सेवाएं दे रहे हैं। राज्य की जेलों में आने वाले आरोपियों की कपड़े खुलवाकर हो रही पड़ताल। धनबाद जेल में गैंगस्टर अमन सिंह की हत्या के बाद राज्य की सभी जेलों में सुरक्षा बढ़ा दी गई है। इसी के तहत अब जेल आने वाले आरोपियों की जेल के प्रवेश द्वार पर ही जांच की जाती है। थाना द्वारा जेल भेजे जाने वाले आरोपियों का जेल गेट के बाहर चप्पल, जूता, कपड़े, घड़ी और बेल्ट सारा कुछ खुलवा दिया जाता है। उन्हें जांच के बाद केवल कपड़ा पहनने के लिए दिया जाता है, फिर अंदर प्रवेश कराया जाता है। इसके साथ ही आरोपियों का बायोमेट्रिक रिकॉर्ड भी बनाया जाता है। जेल में आने वाले हर आरोपी की सारी डिटेल दर्ज होने के बाद उन्हें वार्ड में भेजा जाता है। सरजू राय ने स्वर्ण रेखा और खरकई नदियों का प्रदूषण रोकने की मांग की। सरजू राय ने अल्पसूचित प्रश्न के माध्यम से जमशेदपुर के स्वर्ण रेखा और खरकई नदियों में हो रहे जल प्रदूषण को रोकने के लिए योजना तैयार करने की मांग नगर विकास विभाग से की है। उन्होंने कहा है कि रिवर सिटी अलायंस के तहत सरकार को जमशेदपुर में नाला आधारित मोहल्ला विकसित नीति बनानी चाहिए। इस पर सरकार ने उत्तर दिया है कि पंद्रहवें वित्त आयोग के तहत नियुक्त परामर्शी कंपनी ने बड़े नालों में पानी का बहाव नदी में जाने से रोकने हेतु डीपीआर तैयार कर लिया है। यह स्वीकृति के लिए हाई लेवल कमेटी के पास भेजा गया है। प्रस्ताव प्रक्रियाधीन है। उस पर सहमति मिलते ही नदियों को निर्मल और अविरल बनाने की योजना पर काम होगा। पूर्वी सिंहभूम में रबी फसल दलहन मोटे अनाज पर फोकस। पूर्वी सिंहभूम जिले में रबी की फसल पर दलहन और तेलहन की पैदावार बढ़ाने पर जोर है। जिले में रबी की फसल तैंतालीस हजार चालीस हेक्टेयर में होती है, जिसके तहत पंद्रह हजार पाँच सौ हेक्टेयर में दलहन और उन्नीस हजार चालीस हेक्टेयर में तेलहन की पैदावार करने के लक्ष्य के साथ कृषि विभाग काम कर रहा है। वहीं मोटे अनाज की पैदावार को बढ़ाने के लिए भी कोशिशें शुरू की गई है। रबी में जिले में 1500 हेक्टेयर मक्का का लक्ष्य है, लेकिन इसमें काफ़ी बेहतर और सकारात्मक परिणाम नहीं आ पाया, जिस कारण नए सिरे से तेलहन और दलहन पर ही फोकस किया जा रहा है। पलामू में सीडब्ल्यूसी व पुलिस ने 18 लड़कियों को किया रेस्क्यू। पलामू जिले में सीडब्ल्यूसी और पुलिस ने एक साथ 18 लड़कियों को रेस्क्यू किया है। इनमें तीन लड़कियां नाबालिग है। मेदिनीनगर शहर थाना की पुलिस ने बुधवार की रात करीब साढ़े नौ बजे पांकी रोड के हनुमान नगर मोहल्ला से इन लड़कियों को रेस्क्यू किया गया है। जानकारी के अनुसार पुलिस को सूचना मिली थी कि राज्य के दूसरे जिले से कुछ लड़कियां गायब हुई है। ये लड़कियां हनुमान नगर में रह रही है। इसी सूचना के आधार पर महिला थाना प्रभारी पुलिस बल के साथ वहां पहुंचे और लड़कियों को रेस्क्यू किया। सभी लड़कियों को वहां से निकालकर शहर थाना लाया गया है।
हेमंत सरकार को बर्खास्त करने की मांग को लेकर आज सड़क पर उतरेंगे भाजपाई। हेमंत सरकार के खिलाफ भाजपा ने सड़क पर उतरने का निर्णय लिया है। इसके तहत 21 दिसंबर गुरुवार को राज्य के सभी जिला मुख्यालय में प्रदर्शन किया जाएगा। राज्य में व्याप्त भ्रष्टाचार, गिरती विधि व्यवस्था और संवैधानिक संकट को लेकर भाजपा कार्यकर्ता और नेता सड़क पर उतरेंगे। इस दौरान भाजपाई हेमंत सरकार को बर्खास्त करने की मांग को लेकर सभी जिला के उपायुक्तों को राज्यपाल के नाम ज्ञापन भी सौंपेंगे। वहीं इसी कड़ी में राजधानी रांची के महानगर भाजपा के द्वारा आक्रोश प्रदर्शन की व्यापक तैयारी की गई है। दोपहर के 12 बजे के करीब जिला स्कूल से भाजपा कार्यकर्ता और नेता उपायुक्त कार्यालय की ओर मार्च करेंगे। धन्यवाद।